ShShow stall Hello Friends ! Welcome to Online Engineering की यहां ट्रांसपोटेशन , That is Highwayánt균 का मॉस्टर्टन टॉपिक , That is your traffic engineering traffic engineering मेंबहुत सारे components होते है हां पर मैं revision module स्टार्ट कर रहा हूं तो यह जी पढ़ली ही बता देता हूं कि यह उन स्टूटेट्स के लिए जो कि अभी gate की तियारी अलड़ी कर चुके हैं और अलड़ी इस update एक बाप पड़ चुके हैं और वो बस revise करना चाहते हैं तो हैंपर अगर start करते हैं सबसे पहले हम लोग traffic में study करते थे about the traffic studies अगर traffic studies की बात करें तो total चार तरह की traffic studies study करते थे हम लोग पहला calculate करते थे traffic volume किस तरह से निकालेंगे इसके लावा फिस speed की कुछ studies की जाती थी और तीसरा हम लोग OD studies कुछ करते थी क्या होती थी origin and destination studies उसके बारे मिभी बात करेंगे और चौता था that was the delay studies तो total चार तरह की studies होती थी जिसमें सकर मैं पहले की बात करूँ traffic volume study तो सबसे पहले बात आ जाती कि traffic volume क्या होता है तो हाँ पर ध्यान रख़िएगा traffic volume is nothing but that is the number of vehicles passing a particular section of road in a particular given time period जिसके लिए unit हो जाएगी vehicles per hour and that unit can also be return in terms of vehicles per day or can be in the vehicles per minute यहाँ पर जो आपका time की duration है वो जरू change हो सकती है लेकिन यहाँ पर number of vehicles रहेंगे यह number of vehicles अगर आप classify करते हो और उसको convert करते हो into a common unit तो हमाँ पर जो common unit थी उसको आप लोग लिखते थे as PCU, PCU का मतलब क्या था that was passenger car unit मतलब एक passenger car unit को एक unit मानूँँगा तो उसके respect में ही आप बाकि सारे volumes और traffic को convert कर लोगे into the PCU आगे बढ़ते हैं हाँ पर यह भी जरा देखा था कि traffic volume को आप किस तरह से measure करते थे measure करने के लिए दो तरीके थे हमारे पास पहला जो तरीका था that was manual method और जो दूसरा तरीका था that was the mechanical method manual method का मतलब यह था कि आप हाँ पर manually count करते थे लेकिन अगर आप manually count कर रहे हो तो यह laborious method होता था और लेकिन यहाँ पर differentiation in the different type of vehicles भी बहुत easily हो पाता था left turning right turning कितने vehicles हैं straight going vehicles कितने हैं यह आप easily हाँ पर बता पाते थे और यह भी बता पाते थे कि यह कितने truck थे कितने bus थी कितने scooter थे आप motorcycle थी यह आप easily हाँ पर differentiate कर पाते हो जबकि अगर mechanical की बात करें तो mechanical में आप इतना differentiation नहीं कर पाते थे mechanical की बात करें हाँ पर तो दो तरह कि आप use करते थे devices जिसमें पहले का नाम था multi pen meter और दूसरे का नाम था that was pneumatic hose ठीक है इसके लावा यहाँ पर अगर जो भी traffic volume आपने study कर रहा है सबसे पहले बात आजाते है कि इसके importance क्या होगी हम लोग traffic studies क्यों करते हैं तो traffic studies करने का reason होता है तो कि यह हम लोगों को help करता है in the geometrical design geometrical design मतलब जैसे की width कितनी जादा चाहिए हम लोगों को यहाँ पर किसी particular road की उसके बारे में भी यह judge करने में help करता है इसके लावा intersection पर controls कितने देने है इस पर बारे में भी judge करने में help करता है इसके लावा जो आपको facilities provide करने है facilities जैसे कि अगर मान ले आप facility provide कर रहे हो for the right turning separately, for the left turning separately आप इसके लावा अगर मान ले आप grade separation कर रहे हो तो वहाँ पर grade separation देना है कि नहीं देना है यह सारी बाते आप decide करते थे on the basis of traffic volume आगे बढ़ते हैं हाँ पर यह जो particular data है वो data traffic volume के data को आप किस तरह से represent करते थे उसके बारे में भी समझ लेते हैं सबसे पहला जो हाप graph बनाया जाता था that was variation graph, variation graph क्या होता था तो उसमें आप y axis पर लिखते थे traffic volume और x axis पर लिखते थे आप time जैसे कि अगर मान ले आप एक दिन का traffic volume study कर रहे हो तो पकी बात है traffic volume कभी बहुत जादा होगा कभी एकदम से कम हो जागा तो इस तरह का है हाँ पर traffic volume देखने को मिलेगा with the with the hours तो इस particular variation को आप लोग बोल देते थे as the durional variation बट वहीं अगर seasonal variation की बात कर रहे हो तो seasonal variation में कुछ cities होती ही जहां पर कई बार होता है कि कुछ fair लगा है या पर कोई एक particular program हो रहा है तो वहाँ पर हो सकता है कि किसी एक month में बहुत जादा कभी traffic आ जाए और तब वहाँ पर हम लोगों को कुछ variation ज़रू देखने को मिल सकता है लेकिन traffic volume season के साथ बहुत जादा vary नहीं करेगा तो यह जो particular हम लोगों ने graph बनाया है जिसमें y axis पर आपने दिखाया क्यों ही लेकिन x axis पर जो time लिख रहे हो time की unit क्या हो जाएगी हाँ पर अगर seasonal variation दिखा रहे हो तो यह month हो जाएगी जबकि अगर आप durinal variation दिखा रहे हो तो वहाँ पर time की unit हो जाएगी अवस तो यह दोनों ही graphs जो थे these are the variation graphs इसके लावा दूसरा यहाँ पर बनाया जा सकता है trend chart trend chart एक particular road के लिए ही बनाया जाएगा और year wise अगर आपको variation दिखाना है of the traffic तो आप दिखा सकते जैसे कि अगर माले 2001 में यहाँ पर कुछ इतना traffic था बट अगर माले 2002 में आके कुछ traffic बढ़ गया हो जकता है कि कुछ एक particular rate से बढ़ रहा था और एकड़म से increase हुआ तो यह जैसे माले 2004 गया 2005 में उस पर्टिकुलर रोड के आज पास कुछ construction हुआ जिसके काराण traffic volume बहुँ जादा बढ़ गया तो इस तरह का जो यह particular graph बनता है इसको हम लोग क्या बोलेता है as a trend chart वहीं इसके लावा थर्ड है अगर बात करें तो थर्ड method for the representation of traffic volume data is the AADT, AADT का full form था annual average daily traffic इसको किस तरह से represent करेंगे तो यहाँ पर यह ध्यान रखेगा this is the average daily traffic but that is actually based on study which is greater than or equal to the one year तो अगर आपके पास कोई ऐसा data है जिसमें आपने एक साल से ज़्यादा की study करी होगी तो उस particular data के basis पर जो भी आप एक दिन का हमाँ पर traffic volume बताओगे उसको बोल दोते हो as AADT महीं इसके लावा एक और term पड़ी थी that was ADT ADT क्या था that was average daily traffic जो की average एक दिन का ही traffic है but that is on the basis of a study which is lesser than one year इसके लावा हम लोग यहाँ पर traffic volume diagrams ही बना देते थे जैसे कि अगर हम लोग बायत करें यहाँ पर traffic lines और traffic diagrams कैसे बनाए जाते थे तो आप लोगों को याद होगा हम लोग इन intersection पर diagrams बनाया थे कुछ इस तरह के और इन diagrams में बता दिया था कि यह मानले अगर यह arrows के हिसाफसे आप traffic का movement बता रहे हो तो आप बता सकते हो 400 vehicles per hour सीधे जाते है 200 vehicles per hour left turn करते है या फिर 100 vehicles per hour सिफ right turn करते है इसी तरह से मानल लगर इस directions आने वाले भी traffic को आप इस तरह से represent का सकते हो तो यह क्या बन जाएगा this is your traffic volume diagram इसके अलावा यहाँ पर एक और term थी जिसके form में आप represent करते थे traffic volume data को and that was the 30th highest hourly volume 30th highest hourly volume क्या था तो यहाँ पर ध्यान रखेंगा कि अगर आप पूरे साल भर कि जितने भी hourly volume data आपके पास available है अगर आप उसको arrange करते हो in the decreasing order decreasing order का मतलब क्या है कि सबसे उपर first number पर कौन सा लिखा जाएगा highest traffic volume data हाँ पर उपर लिखेंगे और यह जो particular list है इसमें जो 30th number पर traffic volume आएगा उसी volume को आप consider कर ले तो as the 30th highest hourly volume which will be exceeded कितनी बार तो 30 के उपर कितनी number होंगे 29 number होंगे इसका मतलब it will exceed कितनी बार only 29 times during a particular year so in a year इस particular जो traffic volume है इसी को consider करते हैं हम लोग as the design traffic volume तो हाँ पर धियाँ रखिएगा design traffic volume क्या लिया जाता है already आपको एगेट में एक बार सवाल पूछा जा चुका है हो सकता कभी graph बना कर दे आप लोग को और पूछ लेकिनी बताओ चले में को 30th highest hourly volume क्या होता है या पर आपको table of format data दे दे तो इसके बारे में जिरू धियान रखेंगे इसके लावा जो second है पर हम लोग study करते that is the speed studies करता है